Hello and welcome to cook with Premlata और आज हम शेयर करने जा रहे हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी पोहा की रेसिपी। तो ये एकदम इंस्टेंट वाला पोहा है तो बहुत जल्दबाजी में है अगर आप तो ये पोहा की रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। एकदम परफेक्ट मॉर्निंग ब्रेकफास्ट भी हो सकता है और लंच भी हो सकता है, स्नैक भी हो सकता है, डिनर भी हो सकता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। तो शुरुआत करने से पहले अगर आपने अभी तक Cook with Premlata channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। सो चलिए इस पोहा की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले कढ़ाई से। कढ़ाई या फिर पैन आप जो भी ले रहे हैं उसमें डालें थोड़ा सा तेल। तो तेल आप कोई सा भी ले सकते हैं, हमारा है रिफाइंड ऑयल। इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे, उसमें बाद हम इसमें डालेंगे मिर्ची। तो आप मिर्ची को बारीक चॉप करके भी डाल सकते हो। हमने यहाँ पे चार से पाँच मिर्ची ऐसे बीच से चीरा लगा के कट करके डाला है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो प्याज हम डालेंगे ऐसे लंबा लंबा चॉप करके या फिर एकदम बारीक चॉप करके। हमने यहाँ बारीक चॉप करके डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। हमने यहाँ पे बारीक चॉप करके डाला, आप चाहे तो लंबे लंबे या फिर जूलियन कट भी डाल सकते हैं। तो ठीक है ना, परफेक्टली एक्सप्लेन कर रहे हैं। और इन दोनों को तभी डालना है जब तेल गर्म हो और फ्लेम को आपने रखना है हाई पे। तो हमारी भी फ्लेम इस वक्त हाई पे ही है। अब आप इसमें डाल दें आलू। तो यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के आलू ऐसे लंबे लंबे स्लाइसेस करके डाले हैं। ऐसे डाइस्ड आलू भी आप डाल सकते हैं। तो उबले आलू ना डालें, कच्चे आलू डालें, हमारी तरह कच्चे आलू, क्योंकि बाद में ये पक ही जाने वाले हैं। ठीक है। और ये बिल्कुल वैसे ही आलू काट के डाला है जैसे कि हम आलू के भुंजिया में डालते हैं। और आलू को भी थोड़ी देर पका लेंगे, उसके बाद हम इसमें अपनी बाकी की चीज़ें डालेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स और नारियल, कोकोनट वगैरह भी डाल सकते हैं, जैसे कि काजू, बादाम, किशमिश वगैरह। तो आपके ऊपर चॉइस है। हम यहाँ पे Peanuts डालने वाले हैं, यानी कि मूंगफली डालेंगे, थोड़ी देर बाद डालेंगे। तो एक बार इसे मिक्स कर दे आप, ठीक है। तो अब भी हमारी फ्लेम है हाई पे। अगर आप चाहें तो फ्लेम को इस वक्त मीडियम कर सकते हैं, लेकिन जो majority of the time cooking होगी वो होगी हाई टू मीडियम फ्लेम पे, या फिर हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम। आपको फ्लेम को लो नहीं करना है, majority of the time cooking होनी चाहिए हाई टू मीडियम पे पोहे की। और ये चेक कर रहे हैं हम कि आलू की क्या कंडीशन है। तो पोहे में आप मिर्च मसाला भी डाल सकते हैं, खूब सारा मिर्ची डालना है, लेकिन आप बहुत सारे मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन वेरिएशंस में हमने सिर्फ दो तीन मसाले ही डाले हैं, ज़्यादा नहीं डाले हैं, और पाउडर मसाले डाले हैं। पहला मसाला डाल रहे हैं हम नमक स्वाद के अनुसार, या फिर एक छोटा चम्मच, वन टीस्पून भी डाल सकते हैं। तो बस नमक डाल दें आप इस वक्त। तो बीच बीच में आप इसमें स्पैचुला, चम्मच, करछी जो भी आप कहते हैं वो चला सकते हैं।
और अभी भी हमारी और आपकी फ्लेम होनी चाहिए हाई पे, हाई टू मीडियम, मीडियम या फिर परफेक्ट हाई, परफेक्ट मीडियम। अब मैं आपको देना चाहती हूँ एक किचन टिप। एक्चुअली ये पोहा के लिए है, लेकिन उससे पहले हम इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर। तो ये हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच, वन टीस्पून। और वो टिप ये ही है कि आप अगर चाहते हो कि आपका पोहा लंबे समय तक सॉफ्ट ही रहे, ज़्यादा कड़ा ना हो, हार्ड ना हो और साथ ही साथ वो बहुत ज़्यादा चुई सा ना हो, तो आप गैस को ऑफ़ करने के बाद आप उसमें दूध डाल सकते हो। तो आपको डालना होगा उबला हुआ दूध। उब, उबाल के ठंडा किया हुआ दूध अगर आप उसमें डालेंगे तो सच में वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा बहुत टाइम तक। इसमें पोहा डाल दीजिए आप। तो पोहा नॉर्मल पोहा है, धो के डाला है हमने। पोहा को इंग्लिश में फ्लैट एंड राइस भी कहते हैं। तो इसे डाल दें आप। अभी मैं आपको वज़न से नहीं बता पाऊँगी, लेकिन अगर बोलूँ तो ये दो कप है पोहा, दो कप पोहा। इसे अच्छे से आप मिक्स कर दें अब। तो एक साथ सारे मसालों को कोट कर दे पोहा के ऊपर, ताकि ये अच्छे से कोट हो जाए। तो बस ये मिक्स हो जाए, मिक्स हो जाए, सेट हो जाए और एक भी दाना छूटना नहीं चाहिए। तो आप कोशिश करें कि एक बड़ा सा ऐसा करछी यूज़ करें जैसा हम यूज़ कर रहे हैं, तो इससे बहुत ईजीली मिक्स हो जाएगा। तो जो हमने टिप दी वो आप ज़रूर से फॉलो कर सकते हो अपने पोहा को बहुत लंबे समय तक सॉफ्ट रखने के लिए। तो अच्छी टिप है, आप ट्राई ज़रूर से करिएगा। और कल ही हमने पोस्ट की थी किचन टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो, तो उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके ज़रूर से देखिए। वो किचन टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो आपके बहुत काम आएगी। तो यहाँ पे हमारा पोहा रेडी हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिए, सबके साथ शेयर करिए। Cook with Prem channel को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। So thanks for watching, bye.